गोत्र की परंपरा है, वह अपने पहचान के रूप में है, अपनी कुल परंपरा के पहचान के रूप में है, क्योंकि हम लोग जब मानो जाती की उत्पत्ती, स्रिष्टी की उत्पत्ती पर अगर हम ध्यान देंगे, अगर उसका विपचार विमर्ज करेंगे, तो दिती और अधिती। दो माताओं से कश्यप रशी के द्वारा देवता और देटियों की उत्पत्ति हुई। मानोव भी उस क्रम में आते हैं, मानोव की चिश्चिंधे के बाद जी सीरिशी की परंपरा में, जी सीरिशी के कुल में जो वनसज आते हैं म स YEI जतने मिन अपने हाँ वजा सत्री लिस अपन Testament वॉतस्ताये इस वॉन में तो दो हमारे हैं यह जो ऊपार्ण की परंपरा है वह अपनी कुल परंपरा का परिशायक है यानि कि हमारी कुल की परंपरा कहां से शुरू हुई है क्योंकि हम जब भी यह देखते हैं कि सृष्टी की प्रिक्रिया के अंतरगत जब प्रम्हा जी ने सृष्टी के सृष्टी करने के बाद अपने मानस पुत्रों को उत्पन किया उसके बाद से रिशी कि जाए तो धर्म शास्त्र में गोत्र कित पक्ष का मानने होता है और क्या है गोत्र की परंपरा हमारे रीशी वैदिकाल से आ रही है आज जितने पूरे ब्रम्हान्द में लोग हैं किसी न किसी रीशी के द्वारा ही प्रदत्त संत्ति है बैवाहिक जीवन में सनातन धर्म में गोत्र की बड़ी प्रधानता होती है एक गोत्र में बिवाह करना निशेष कहा जया है दक्षिर भारत में मामा के गोत्र में बिवाह किया जाता है लेकिर उत्तर भारत में नहीं है कुछ अन्य राज्यों में भी मामा के गोत्र को ग्रहन किया जाता है फू अपने बुवा के भी गोत्र को ग्रहन किया जाता है